आज हम आपके लिए आठ नंबर के साथ और आठ नंबर की बूट लेके आ रहे हैं बहुत सुन्दर सी सॉक्स बनाएंगे बूट बूटी सॉक्स स्लीपर कुछ भी बोलिए आज हम वो बनाने वाले हैं और हम टू कलर में बनाएंगे और दस नंबर पे बनाएंगे और इसको बनाना बहुत असान है बिगनर भी इसको बना सकते हैं क्योंकि जे बनकर बहुत सुन्दर लगते हैं जे दो कलर है इसका हम बेसे कलर रखेंगे इससे हम फंदे डालेंगे और फंदे हम बिलकुल सिंपल वाले डालेंगे उसमें इसकी लाइने बनाएंगे हम इस कलर की है न तो हम पहले 25 फंदे डालने हैं तो वो फंदे डाल लेते हैं ऐसे 2, 3, 4, 5, 6, ऐसे फंदे डालते डालते 25 फंदे डालेंगे जे देखिए फ्रेंड हमने 25 फंदे डाल लिये हैं अब हम उल्टा उल्टा ही बनेंगे हर सलाई उल्टी बनेंगे और दो दो लाइने बनेंगे और उल्टी उल्टी लाइने बनते हुए ऐसे उल्टा उल्टा बनेंगे और उल्टा उल्टा बनते हुए रेड कलर से भी अब इदर से भी हम जो राइट साइड आती है हमारी इसमें भी उल्टी ही स्लाई बुनेंगे यह देखिए हम 4 स्लाई उल्टी उल्टी बुनेंगे तो हमारी जहां पर दो लाइने दिखेंगे उल्टी उल्टी हम आपको दुफाते, बहुत ही असान है, जे देखें, ये देखें, फोर्स राइड कंप्लीट होगी, अब आते हैं, नेक्स्ट कलर में और बैक साइड में, बैक साइड से हम नेक्स्ट कलर को लगाएंगी, तो हम red कलर लगाने जा रहे हैं, इसको आप इसके साथ ही बाइंड कर लीजिए चैव ऐसे ही लगा दीजिए ऐसे हम लगा लेते हैं और जो यह थ्रेड होता है इसको अंदर ले आते हैं तो यह कवर हो जाता है क्योंकि बैक साइड है इसलिए दीखेगा नहीं उदर से तो हमें पूरी स्लाइड से उल्टी बनाएंगे जो देखेओ फ्रेंड हमने बैक साइड से उल्टी बना लिए आप राइड साइड में आते हैं और जहां भी सीधा के दार स्रिप करेंगे इसलिए चैन बढ़ेंगी इस आत में पिर अम जहां भी उल्टी उल्टी स्लाइग बनाएंगे और यह सैकर्न स्लाइड है दो उल्टी उल्टी जे देखिए ऐसे उल्टी सलाई बनाएंगे तो इसकी भी हम 4 सलाई बनाएंगे और दो लाइने रैड की भी बन जाएंगे यह देखिए फ्रेंड हमने चार स्लाइज की बनाई चार रेड की तो हमारी दो दो लाइने आती हैं अब बैक साइड में आते हैं और इस कलर से बनाएंगे तो सीधा फंदा हम पहले सीधा चेन के लिए उतार लेंगे इसको दूसरे कलर से नहीं बुनेंगे थ्रेड अपनी त से अब नेक्स्ट फंदा बुनेगे एक स्लिप का लिया मेरून रेड अब दूसरा सिंपल बुन लिया और पूरी स्लाई हम ऐसे सिंपल ही बुनेंगे इसी थ्रेड से हम फोर स्लाइज कबर करेंगे ज़े हमारी अभी इस कलर से फर्स्ट स्लाई है लेकर हम इसकी फोर कर दो में गरा हएं देंक гру के देखिखिये हो गया है आव आते हैं वे इख साइड में और बैक साइड की बुल्ली है अब आते हैं राइट साइड में तो ऐसी दो लाइने बनानी है कैसे बनाएंगे वह देखें एक स्लाइं फिर दूसरी स्ला इसकी भी हमने 4 ही बना रहे हैं फॉस्ट फंदा आप इसलिप कीजिए तांके चेन बने सुन्दर सी फिर आगे थ्रैट कीजिए और यह फिर उल्टा बुनते हुए इस सलाई को कंप्लीट कीजिए तो कंप्लीट करके हम आपको बताते हैं कि आगे आपने इसकी लेंथ कितनी रखनी है मतलब कितनी सलाईया और बनाएंगे ऐसी उल्टी उल्टी के हमारी लाइने बनती जाएं यह देखिए अब इस बंदे को बुल लेंगे उल्टा ठीक है ऐसे बुल लिया तो एक कवर हो गय अब देखिए दो लाइने इसकी उल्टी उल्टी चार सलाई दो लाइने रेड की चार सलाई फिर दो इसकी लाइने चार सलाई तो चार चार सलाई में बनाएंगे और ऐसी लाइने हम साथ बनाएंगे एक बनगी है फिर दूसरी तीसरी चौती पांचवी छेवी साथ साथ जब बन जाएंगी उसके बाद फिर इस कलर से हमने कैसे बुनना है वो आपको दिखा देंगे है ना तो पहले हम ए लाइने पूरी कर ले और 25 फंदों में बननी स्टार्ट होगी है यह बैक साइड है तो इसको कंप्लीट करके फिर आपको दिखाएंगी जे देखिए की हमारी जो बेसे कलर है उसकी भी सेवन है एक दो तीन चार पांच छे साथ तो साथ और साथ चौदा फोर्टीन लाइने बढ़ी है फोर्टीन लाइने मतलब अठाई सलाईया होगी ज़िए अट दस बारा चौदा सलाई बनाई है 56 सलाईय बनाई है और इसकी लेंथ भी हम आपको बता देंगे और जब हमने ए सैवन लाइने बनाई उसके बाद हमने 22 लाइने आके बुननी है 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20 और 22 लाइने हमने बुनी है अब जो 22 लाइने हमने उल्टी उल्टी बुनी है तो डबल सलाई होगी ना सलाईया 44 अब इसकी लेंथ हम आपको बताते हैं 56 ए लाइने है 44 जी है तो हमने इसकी जो ए लेंथ है जे 5 इंच है पांच इंच इसकी लेंथ हमने बना दी है अब इसके बाद हमने जो उपर बनाई है वो 4 इंच है ठीक है चार इंच बुनने के बाद फिर हमने यही लाइने आगे बनानी है तो हम बैक साइड में आगे हैं और हमने अपना कलर लगा लेना है और इसको बुनना स्टार्ट करना है चाहे इसी को काट के आप आगे लगा लीजिए अगे आगे लगा लेंगे तो हमने फिर बैक साइड से ही इसको बुनना स्टार्ट करना है और ऐसे हम एस थ्रेड लगा लेंगे यह देखें इसको बीच में रख लेंगे और इसको थोड़ा टाइट करतेंगे तो बीच में रखते रखते इसको बनाते जाना है और एड़ हो जाएगा जे वाला कलर अब जे हमने लगा ली है इसकी भी हमने उतनी ही लाइने बुननी है एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, साथ लाइने आगे बुननी है तो हम आपको फिर बना कर ही दिखाएंगे, जे देखे हमने पूरा थ्रेट कवर कर दिया है पूरी स्लाइब बैक साइड से बनाएंगे और आप राइट साइड में आएंगे जे देखे राइट साइड में आगे, अब हम इसकी भी ऐसे ही दो, दो लाइने बनेगे मतलब 4 सलाई ऐसे सीधा करके और टोटल लेंथ हम आपको बता देते हैं हमारी कितनी हो जाएगी क्योंकि 5 इंच जे है और 5 इंच ही आके बनाएंगे 10 और 4 14 इंच टोटल लेंथ बनेगी तो फिर ये बनाके टोटल आपको दिखाते हैं जे देखिए फ्रेंड हमारी टोटल लेंथ इदर भी बनगी है इदर भी हमने उतनी ही लाइने बनी है तो टोटल लेंथ हमारी 5 इंच 5 इंच और बीज में 14 अगर आपने इससे भी बड़ी सौक से बनानी है तो इसकी लेंथ बढ़ा सकते हैं एक लाइन आप और डाल सकते हैं अगर आप 7 और 8 नमबर से चोटी बनाना चाते हैं 5-6 नमबर की तो आप इसकी इदर से भी एक लाइन कम करें इदर से भी एक लाइन कम करें और चोटी बन जाएगी और जहां 20 लाइने डालें उल्टी उल्टी जो लाइने दिखती है 20 डाल दें हमने 22 डाली है अगर उससे भ दो जहां से बंद करते हैं, तो छोटी सी सॉक्स बनके चार नमबर की आ जाएगे, जही मेथड है, अब इदर भी हमने जहां से स्टार्ट किया था, अब जहां भी हम दो लाइने बना ली हैं, और जहां बैक साइड से हम इसको बाइंड करेंगे, और रेड थ्रेड हमने काड अब इसको बाइंड करेंगे, बैक साइड से कैसे, दो का एक, इदर डाल लेंगे फंदा, फिर दो का एक, इदर डाल लेंगे, दो का एक, तो ऐसे करते करते हम पूरे फंदे बाइंड कर देंगे, तो जहां चेन आएगी, जी देखिए फ्रेंड हमने ए पूरा पीस बुन एक दो तीन चार पांच शे साथ लाईने इतर आई हैं एक दो तीन चार पांच शे साथ इदर है एड, इशका दो, लाईनों से है, इदर भी, इदर भी, एक ही कलर, और बीच में 22 सम खरेज़ु है, आप इसको हम फोल्ड करेंगे, तो fold करेंगे तो जो हमारी सलाई है ना इतर डबल डबल हम thread लगाते थे wrong side से लगाते थे इतर से इसको नीचे करना है इसको उपर लाणा है पैर के finishing के लिए तो हमने क्या करना है हमने इन दुन्नों को ऐसे सिलना है जहां से लेके यहां तक, तो जब सिलेंगे तो इसकी स्लाई ऐसे आएगी, ऐसे, तो बिल्कुल बराबर इसको सिल देना है, सिलने के बाद एडी आएगी, एडी के पीस थोड़े, एचार स्लाईयां इकठी हो जाएगी, एक जैसी लाइने, आठ स्लाईयां है, चार लाइने एकठी हो जाएंगी है ना तो बड़ी सुन्दर एड़ी की एड़ी नजराएगी उसके बाद हमने एफिनिशिंग साइड है एउपर लानी है नीचे वाली जो हमारा थ्रेड लगा हुआ है वहां से जहां तक हमने प्रॉपर स्लाई करनी है पूरी जहां तक और जो इस लाइन है लाइने है इसको प्रॉपर आपस में जोइंट करना है लगे ही ना कि स्लाई की है बड़ी सुन्दर स्लाई करनी है हमने उल्टी उल्टे जो उल्टे उल्टे फंदे है न वो उठाने है फिर स्लाई होगी हम आपको बताते हैं कैसे उठाने है जैसे जे दुन्व आपस मे मिलते हैं तो यह ऐसे ठ्रेट डाला हुआ है ऐसे और इस वाले उल्टे को आपस में से लेंगे उसके बाद फिर हम क्या करेंगे इस उल्टे वाले को लेंगे और इस उल्टे वाले को लेंगे तो ब्राबर आएगी स्लाई उपर से हमने एक एक पीस लिया है जब हम फिर उल्टा करेंगे तो जो हमारे एक चेन है उसको भी आपस में मुटा मुटा सिल देंगे ताके बिलकुल अच्छे से आ जाए तो जब हम सिल लेंगे नीचे से पूरा और साइड से उसके बाद हम ऐसे सिलना है इसको हमने इकठा करना है आके पैर की शेव आ जाएगी उपर हम कोई भी फुलावर कुछ बिलका सकते हैं क्रोशिय से बना कर तो पहले हम स्लाई करने फिर आपको दिखाएंगे जे देखिए फ्रेंड हमने इस स्लाई करती है बैक की क्योंकि जब हमने इसको फोल्ड किया तो बैक की स्लाई होगी फिर हमने नीचे की स्लाई करती पैर के नीचे की स्लाई जो लाइने हैं वो हमने देखिए एक साथ ज्वेंट की हैं कि पता ही ना चले किस लाही कहां तो ऐसे लाइनों को जोड़ कर अपने सिलना है जब इदर की स्राइब भी हो जाए इदर की भी अब आगे का पैर हमने बनाना है जो हमारे एक प्लेन लाइने है इस कलर की उसी को कवर करना है तो हम सुई में थ्रेड उसी कलर का लिया है और ऐसे इसी में से नकालते हुए इकठा करेंगे एक फिर नेक्स लाइन को दबाएंगे और फिर नकाल लेंगे फिर ऐसे तो पूरा हम इसको ऐसे कवर करेंगे सुई के उल्टी साइड से हम कर रहे है ऐसे आग्गे आग्गे बढ़ते हैंगे एक लाइन को दबाईए दूसरी को उठाईए ऐसे फिर इस लाइन को दबाना है इसको उठाना है यह देखिए देखिए हमने न पूरी जो एक कलर है इसी को जो हमारी यह ट्वंटी टूस लाइया थी इसको हमने कवर कर लिया कवर करने के बाद इसको हम खीच कर ऐसे फोल्ड करेंगे तो आगे का पैर बनेगा है ऐसे फोल्ड करने के बाद अब हम इसको बाइंट करेंगे ऐसे बाइंट करेंगे और पक्का करतेंगे तो पैर की शेप आगे से आ जाएगी बहुत सुन्दर सी जब पहनेंगे पूरी फुल शेप आएगी अब इसके बाद इसके उपर हमने फुलावर लगा देना है इसको हम काट देंगे और हमने एए फुलावर बना रखा है इस फुलावर को इसके उपर लगा देंगे तो इसमें थ्रेड है इसी को सुई में डालेंगे और इसके उपर लगाएंगे इसी में थ्रेड था न हमारा बचा हुआ तो इसी में ही हम इसको लगा देंगे जो हमने गुलावर दी है इसी के उपर ऐसे जरी इसी जपर देमा लगता है इसेम आए झांगे इसके पर दो सह उतमरी आग सिप्व में मायाँ जरी हैुआ ंंगे जग खीधर बना आए जड़न ख़र दाले झांगे, लिवरेजियों यज दुलाववरSe चंपते झाले हैं चारों तर्फ गुमा कर लग, बाइंड कर देंगे जी देखिए फ्रेंट हमने फूल लगा दिया है अब यह जो हमने बनाई है सौक्स लेडिज के लिए यह साथ और आठ नमपर वालों को आएगी अगर इससे बड़ी बनानी है तो जो यह लाइने है इसको आगे बढ़ा लीजिए हमने यह साथ लाइने डाली है एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ आठ लाइने डाल लीजिए ट्वंटी टू लाइने उल्टी उल्टी इस कलर की है इसको ट्वंटी फोर कर लीजिए तो ऐसे ही आप आगे बड़ी बड़े पैर की भी बना सकते हैं चोटे पैर की भी हम उनने बता दी है स्टार्टिंग में कैसे बनानी है तो वह भी आप बना सकते हैं तो अगर आपको जे अच्छी लगी हो जे रिखिए स्लाइब ब्राब पर आई है तो नो पैरों की है ना केड़ी में भी तो अगर आप बनाना चाहते हैं तो हमारे साथ इस वीडियो को देखिए और अपने नाप की ए सॉक्स बना डा लिए तो मुझे अमीद है कि आपको बहुत पसंद आई होगी चलिए फिर बनाना स्टार्ट कीजिए और हमारे चैनल को सबस्क्राइब जरूर करें जिस भी क्रियेशन को आपने बहुत प्यार दिया है मुझे अमीद है कि आगे भी आप इतना ही प्यार देंगे अगर कुछ आपने पूछना है तो आप कमेंट करके हमसे पूछ सकते हैं तब तक खुछ रहें अबाद रहें और हमारे इस चैनल को देखते रहें तो मिलते हैं किसी और अच्छे डिसाइन के साथ किसी और अच्छे प्रजक्ट के साथ तब तक खुछ रहें अबाद रहें थैंक यू बाबार